Very warm welcome to all of you. Hope you are all fine. आप सब लोग ठीक हैं? और अभी कुछ ऐसा है, अगर आपकी लाइफ में अभी भी कुछ ऐसा है कि जो डाउटफुल है या जो पेनफुल है, तो I am sure it will go away. The only thing is, अगर आप डिटरमिन्ड हैं अपनी हीलिंग के लिए, अपने इनर वर्क के लिए, अगर आप सिंसेयर हैं और अगर आपने ये अच्छे से डिसाइड कर लिया है कि I am going to release my past, I am more powerful than that, मुझे खुद को हील करना है, मुझे एक अच्छी लाइफ देनी है, अगर आप कमिटेड हैं अपने लिए तो definitely it's going to happen. Because जब हमारी अवेकनिंग शुरू होती है तो जाहिर है कि हमें काफ़ी कुछ ऐसे इवेंट से निकलना पड़ता है जो काइंड ऑफ शॉकिंग होते हैं, पेनफुल होते हैं। लेकिन यही शॉक और पेन हमें मजबूर करते हैं ये सोचने के लिए कि लाइफ में कुछ तो ऐसा है जिसके बारे में हमें जानना है, और जो भी हम अभी तक कर रहे थे वो उससे डिफरेंट है। अभी तक जिस इन्फीरियर कॉन्शियसनेस के साथ हम अपनी लाइफ चला रहे थे और जो हमारे कॉन्शियस माइंड से ऑपरेट होती है, उसकी कैपेसिटी इतनी नहीं है कि हम अपनी लाइफ को एक डिफरेंट एंड हायर पर्सपेक्टिव से देख पाएँ। It's only ten percent of our power which we can tap in with our five senses and conscious mind. इस अवेकनिंग के साथ हमें अपने अंदर बहुत सारे ट्रॉमा, पेन, फियर, रिजेक्शन, बहुत सारे ऐसे इमोशंस जिनको हम फील करते हैं, जो हमारे सरफेस पे आते हैं, क्योंकि इस स्टेट में हम, हमारे पास यही होता है जिससे हम अपने आउटर वर्ल्ड के साथ कनेक्टेड होते हैं। आउटर वर्ल्ड मीन्स चाहे वो हमारे रिलेशनशिप्स हैं, चाहे वो कोई भी इवेंट्स हैं, चाहे वो हमारी कंडीशनिंग है, जो भी है, जो भी ये ट्रॉमास हमारे अंदर हैं, हम आउटर वर्ल्ड के साथ, उन्हीं के साथ कनेक्टेड हैं। Because everything is just energy. What we feel inside is outside. हम अपने सब रिलेशनशिप्स में हमारी डिसहार्मनी होती है, फैमिली के साथ जो हमारी कोऑर्डिनेशन नहीं होती, बिजनेस पार्टनर से हम डरते हैं कि वो कहीं बिट्रे ना करते, बॉस से डरते हैं कि कहीं नौकरी से ना निकाल दे, लव रिलेशनशिप से डरते हैं कि कहीं रिजेक्ट ना हो जाएं। और ये जो सब हम महसूस करते हैं, ये हमारे ही अंदर, हमारे एनर्जी सेंटर में, हमारी मेमोरीज में होता है।
और इसका एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है कि आपने कई बार ये नोटिस किया होगा कि हम किसी एक नए व्यक्ति से मिल, मिलते हैं जिससे, जिसका हमारा कॉन्शियस माइंड नहीं पहचानता, जिससे हम कभी नहीं मिले इस लाइफ टाइम में, लेकिन वी फील बैड और good whatever, but this is human psychology कि अगर हम जो हमारी अच्छी बातें हैं या जो हम अच्छा महसूस करते हैं उसको हम ज़्यादा देर उसकी तरफ तवज्जो नहीं देते या भूल जाते हैं, लेकिन जो भी हमारी नेगेटिव एक्सपीरियंसेस होते हैं उनके साथ हम बहुत इंटेंसली कनेक्ट रहते हैं, एनर्जेटिकली कनेक्टेड रहते हैं। और ये जो कनेक्शन है हमारे कॉन्शियस माइंड की रेंज से परे है, इसीलिए शायद हमारा कॉन्शियस माइंड उस व्यक्ति को नहीं पहचान रहा है, लेकिन जो हम फील कर रहे हैं वी कैन नॉट डिनाई। तो क्यों ऐसा हो रहा है? क्योंकि वो मेमोरीज जो हैं वो हमारे एनर्जी सेंटर्स के अंदर हैं। इसलिए जब भी हम पास्ट में जाते हैं, चाहे वो कितने भी टाइम पहले का हो, हमारे वो इमोशंस उतने ही इंटेंस होते हैं, हमारे जो जख्म उतने ही गहरे होते हैं, और हमें लगता है कि जैसे ये इवेंट हमारे साथ अभी हो रहा है। अब यहाँ पर बात ये सोचने की है कि जो मेमोरीज़ हैं, जो हमारी, ये हम क्यों फील कर रहे हैं अभी भी, और ये जो मेमोरीज़ हैं हमारे अंदर, ये हमें फ़ायदा कर रही हैं या हमें नुकसान कर रही हैं? क्योंकि बहुत बार ये सुनने में आता है कि आ, हम you know whatever said and done, कुछ भी हो जाए, लेकिन हम उस व्यक्ति को माफ़ नहीं कर सकते या नहीं भूल सकते इस इवेंट को। It is so intense that we can not forget about it. So now we are going to talk today कि ये जो हम इस तरह की कॉन्शियसनेस में हैं अभी, या जो हम ये सोच रहे हैं, और आप में से बहुत लोग हैं, स्पेशली जब जर्नी शुरू होती है तो almost from everybody I hear this. तो ये जो एक एनर्जी है, ये जो आप फील कर रहे हैं, ये क्या है और ये हमारे किस किसी काम की है, ये हमें हेल्प कर रही है या हमें नुकसान पहुंचा रही है? क्योंकि जब तक ये एनर्जीज हमारे साथ कनेक्टेड रहेंगी, हम मोस्टली पास्ट में रहेंगे, पेन में रहेंगे, हमारा जो एनर्जी सेंटर है, जो हमारे चक्रास हैं, वो ब्लॉक रहेंगे। और जब भी हम अपने फ्यूचर की तरफ देखने की कोशिश करेंगे, हम इन्हीं मेमोरीज़ के साथ, इन्हीं पेन के साथ, इसी फियर के साथ अपने फ्यूचर को भी देखेंगे, तो वहाँ भी हमें अंधेरा ही दिखेगा।
और इससे जब हमारे एनर्जी सेंटर्स ब्लॉक हो जाते हैं तो हम अपने अंदर उस लाइट को आने की परमिशन नहीं देते। This we all know that we are all energy. जो भी हम बात करते हैं, जो भी हम सोचते हैं, जो भी हमारा थॉट प्रोसेस है, चाहे वो अच्छा है या बुरा है, whatever it is, but it's all energy and energetically we are always connected. तो जब, and that that is the reason that you know when we are so full of all these memories we feel drained. हम ड्रेन फील करते हैं। हम अपना एक तरफ इनर वर्क करते रहते हैं और दूसरी तरफ हमें लगता है कि हमें कोई फ़ायदा नहीं हो रहा। तो वो क्यों नहीं हो रहा? क्योंकि ये जो पास्ट में हमारे जहाँ हम एनर्जेटिकली कनेक्टेड हैं, जिन इवेंट्स के साथ, जिन सिचुएशंस के साथ, जिन लोगों के साथ हम अपनी एनर्जीज़ के साथ कनेक्टेड हैं, अब हमारी मेमोरीज़ हमारे पास हैं। और let me remind you all कि ये जो मेमोरीज़ हैं ये सिर्फ इसी लाइफ टाइम की नहीं है, ये सब लाइफ टाइम की जितनी भी लाइफ टाइम हमारी सोल ने जी है वो सब लाइफ टाइम की मेमोरीज़ हमारे अंदर है। तो you can well imagine the you know कि कितना कुछ हमारे अंदर है, what kind of energy is there which we are carrying. और इसीलिए you feel overweight, you feel so drained, because constantly हम जितना भी अपने ऊपर काम कर रहे हैं, simultaneously we are losing that energy to those events, to those people, to those memories. तो अगर हमको इनको इरेज करना है, इनसे निकलना है, बिकॉज हीलिंग कब होगी, हम प्रोग्रेस कब करेंगे, हमारी कॉन्शियसनेस रेज कब होगी, जब हम जो अपना एनर्जी वर्क कर रहे हैं उस एनर्जी को हम सस्टेन कर पाएंगे, रोक पाएंगे। So the best way to do is, the one tool I'm going to talk about today is forgiveness. This is the most important thing to sustain that light which we want to create to go in higher consciousness. Forgiveness किसके साथ करनी है? तो चैरिटी बिगिंस एट होम. सबसे पहले खुद को उन सब गलतियों के लिए जो हमसे हुई हैं, नोइंगली एंड अननोइंगली।
Otherwise, what will happen if we are not going to forgive ourselves? We live in with guilty consciousness. हम हमेशा इस गिल्ट में रहते हैं, हमसे ये हो गया, हमसे वो हो गया, या हम इसको ऐसे कर सकते थे, वैसे कर सकते थे। But do you think we can change our past? जो हमने कर दिया है, can we change it? No. So the only way to change it is to disconnect from it. और डिस्कनेक्ट कैसे करेंगे? वो एनर्जीज जो हमको ड्रेन कर रही हैं उसके साथ हमें अपनी कॉर्ड्स कट करनी पड़ेंगी बाय फॉरगिविंग आवरसेल्व्स कि ओके, जो कुछ हो गया that's fine, it's done, I have learned my lesson and I am not going to repeat this again. So make yourself free from all the past, all the mistakes. ये गलतियाँ क्यों हुई? क्योंकि उस टाइम हमारी उतनी ही समझ थी, हमें उतना ही आता था। And whatever we did, we did the best we could. और जैसे ही हम अपने आप को फॉरगिव करते हैं, हम खुद को अलाउ करते हैं हील होने के लिए। हम अपने एनर्जी सेंटर्स को ओपन करते हैं हीलिंग के लिए। और उसके बाद जो हमें नेक्स्ट स्टेप लेना है वो है फॉरगिव अदर्स। अब हमें उन सबको भी इसी अंडरस्टैंडिंग के साथ फॉरगिव करना है कि even they did whatever they could, whatever they know the best. उनको उतना ही आता था। यहाँ जो इम्पॉर्टेंट एंड कॉमन इंसिडेंसेस हैं जो अमूमन हम सबके साथ होते हैं, और ये ट्रॉमा जो जिसको हम इनर चाइल्ड हीलिंग बोलते हैं कई बार, ये हमारे अंदर इतने डीपली इम्बाइब्ड होते हैं, वो हमें रोकते हैं, हमारे चक्रास को ब्लॉक करते हैं कि हम हीलिंग को फील नहीं कर पाते, हम लाइट को फील नहीं कर पाते। जैसे जब हम कई बार ये चीज़ बोलते हैं कि we don't feel the connection with our angels और we don't feel the connection with our masters, that is the reason, because we are blocked. We are blocked with all those painful memories. So the moment we understand that and we forgive everyone, कि जैसे हमसे मिस्टेक्स हुई हैं वैसे उनसे भी मिस्टेक्स हुई हैं, and they are not worthy enough that I suffered the whole of my life.
और कुछ एक एग्जाम्पल हैं जो आ, मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगी यहाँ पर। कुछ एक इवेंट्स हैं ऐसे। I am sorry if you could hear the voices coming from outside, I can not avoid them. बहुत सारे इश्यूज अपनी फैमिली मेम्बर्स के साथ होते हैं। फादर या मदर से प्यार नहीं मिला, एक ये कॉमन कंप्लेन होती है, and we suffer the whole life. यहाँ तक कि हम भूल जाते हैं कि we can have self love. उनसे प्यार क्यों नहीं मिला? Why they could not give you love? Because they were wounded inside themselves. उनके पास खुद के लिए प्यार नहीं था, then how could they have given you that love? So just forgive them. Parents का आपस का जो रिश्ता है, बहुत सारे टाइम वो बहुत एब्यूसिव होता है, या फैमिली मेम्बर्स में बहुत लड़ाई झगड़े होते हैं। But again that's how they knew, उनको यही आता है, क्योंकि जो मेमोरीज से हम ऑपरेट कर रहे हैं वही मेमोरीज वो भी कैरी कर रहे हैं। और अब जब आप लाइट में आ रहे हैं तो just forgive them for all of that what they did, because they did know, they didn't know anything better. अगर आपको बिजनेस में धोखा मिला है, because that business partner was full of fear, so जो धोखा मिला है वो पार्टनर से नहीं, उसके उस फियर से मिला है। वो जब हमारे अंदर होता है तो हम भी ऐसे ही ऑपरेट करते हैं। तो just forgive them, it's not worth it. Family ने सपोर्ट नहीं किया, there was no support from outside. So my dear friends, they didn't have support for themselves, तो वो आपको कैसे प्रोवाइड कर सकते थे वो support? So just forgive them today. Love affair में धोखा मिला, जिसने आपको धोखा दिया, he didn't have love for himself or herself, he didn't have or commitment for herself, so वो आपको कैसे कमिटमेंट देते? So it's not worth it that you punish yourself for their conditioning, for their memories. Forgive them. आपकी मैरिज ब्रेक हो गई, आपको ज़बरदस्ती घर से निकाला गया, That's what they knew. They were fearful people. जिनके पास प्यार नहीं था, जिनके पास सम्मान नहीं था, तो वो आपको कैसे देते? Do you think it's worth कि आप उस पेन को ढोते रहें पूरी ज़िंदगी, और इतना कि आप उस लाइट को जो आपके पास आना चाह रही है उसको ब्लॉक करें? I don't think so. तो जस्ट फॉरगिव देम। आप कुछ करना चाहते थे लेकिन करने नहीं दिया गया, क्योंकि आपकी फैमिली का बिलीफ सिस्टम आपसे डिफरेंट था। That's okay. Now you are becoming powerful, you can do now. So just forgive them because they were powerless themselves. उनको पावरफुल होने का सिर्फ एक ही तरीका आता था, औरों को कंट्रोल करना। It's okay, you have grown up from there, just forgive them. आपके साथ सेक्सुअल अब्यूज़ हुआ है, रेप हुआ है। So my dear friends, that just happen to your body which will go one day. और क्यों हुआ है? क्योंकि उनको इतना ही आता था। They only know the lust, sexual energy. They were only connected with their genitals. That's all they knew. They don't know the power of your sexual energy, which you still have with you. Nobody can ruin it. लेकिन अगर आप उसके ऊपर इस ट्रॉमा को संजो के रखेंगे, चढ़ा के रखेंगे, then you are doing the same what they did with you. उन्होंने किया और वो चले गए, but you are still carrying that. No, you don't deserve that, because you are powerful being, you are pure, and you are carrying the most beautiful, purest potential energy. Use it in your passion. Don't carry this burden on yourself. Forgive them today. आपको बहुत बार ऐसा हुआ होगा कि ज़बरदस्ती एबॉर्शन कराना पड़ा होगा। That's okay. Those souls will forgive you. Ask forgiveness from them. It happened because आप पावरलेस थे, लेकिन अब आप अपनी पावर में हैं, और अब जब आप अपनी पावर में हैं तो आपको मालूम है कि ये किन लोगों ने किया जो बिल्कुल पावरलेस थे। तो जो गलती आपसे हुई, आप उनको उस गलती के लिए क्षमा करें। Please forgive them.
बहुत बार ऐसा हुआ होगा कि आपको, आपके ऊपर गलत इल्ज़ाम लगाए गए होंगे, आपको उन चीज़ों के लिए एक्यूज़ किया होगा, किया गया होगा जो आपने नहीं किए। और ये ऐसा हुआ है क्योंकि वो लोग फियरफुल थे, उनको नहीं मालूम था कि इससे बाहर कैसे निकलना है अदर देन ब्लेमिंग अदर्स। तो वो ब्लेम आप जब तक कैरी करेंगे जब आप खुद, जब तक आप खुद को समझते रहेंगे कि it was your fault. So my dear friends, it's not worth of carrying that baggage on your head. Just forgive them. और जैसे ही आप इन सब लोगों को फॉरगिव करते हैं, आप अपनी कॉर्ड्स कट कर देते हैं उनसे। वो कॉर्ड्स जो आपको ड्रेन कर रही थी कॉन्स्टेंटली, आपकी एनर्जी। ये जो सब सिचुएशंस मैंने आपको गिनाई, यहाँ से आपके पास क्या आ रहा था? Pain, trauma, burden, hurt, fear, ये सब पॉइंट्स थे। और जैसे ही आप इन पॉइंट्स के साथ डिस्कनेक्ट होते हैं, आप अपनी एनर्जी फील्ड में वापस आ जाते हैं। और अगर आप उनको फॉरगिव नहीं कर पाएंगे तो आप एनर्जेटिकली कॉन्स्टेंटली इन इमोशंस के साथ कनेक्ट रहेंगे और लगातार आपकी एनर्जी ड्रेन होती रहेगी। आप जितना भी इनर वर्क करते रहेंगे, एनर्जी सस्टेन नहीं कर पाएंगे। So the best way to protect you and your energy कि आप इस लिंक को कट करें और उसका बोझा जो आप ढो रहे हैं उसका नुकसान सिर्फ और सिर्फ आपको हो रहा है। The moment you come in this understanding and release your past, you cut those chains जो आपकी एनर्जी को अभी तक सक कर रही थी। Immediately you will feel the whirlpool of energy inside you. So my dear friends, just release all your past painful events, वो शिकायतें, गिले शिकवे जो सिर्फ और सिर्फ आपके अंदर सड़न पैदा कर रहे हैं और आपको हील होने से रोक रहे हैं। Open your energy centers to receive love, light and heal yourself, because you deserve a wonderful life. So create a wonderful world around you.
You are more powerful than you think. Love yourself immensely. The moment you connect with anything, with any lower vibrational emotion, you lose yourself there. Don't do that to you. I wish you all the very best. Keep loving yourself and keep healing yourself. You will reach there where you are destined to. See you soon.